हेलो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से लेकर आई हूँ BA second year Panjab University की poem the road not taken. ये robert frost की ओर लिखी गई है। इसमें अ, जो पोइट हैं robert frost, उन्होंने अपनी काफ़ी जो लाइफ की आइडियोलॉजी है उसके बारे में बताया है कि हम कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं, बहुत डिलेमा में पड़ जाते हैं कि कौन सा रास्ता हमारे लिए सही है, ऐसा रास्ता जिस पर कि सभी चल रहे हैं या फिर एक मुश्किलों भरा रास्ता जिस पर बहुत प्रॉब्लम्स है, जिस पर कि चल पर चलकर बहुत हार्डशिप्स आने वाली हैं, जिस पर कि बहुत कम लोग चलते हैं, जिस जिसको कि जिस रास्ते के बारे में ज़्यादा लोगों को पता भी नहीं है, ऐसा रास्ता चुने। तो इस, इस डिलेमा, इस ह्यूमन कन्फ्यूजन के बारे में उन्होंने अपनी इस पोएम के बारे में लिखा है। आ, ये काफ़ी पॉपुलर पोइट रहे हैं ट्वेंटियथ सेंचुरी के, और ये उनका जो बर्थ है वो कैलिफोर्निया में हुआ था और ट्वेंटियथ सेंचुरी के पोइट थे और उन्हें मैन ऑफ विजडम के नाम से भी रिगार्ड किया जाता था। उन्हें, अ, पुलित्जर प्राइज जो है वो 4 टाइम्स मिला हुआ था। ये उनकी सारी सक्सेसफुल जो पोइम्स है वो है mending wall, neither out too far nor in too deep, after apple picking to earthward. अब आते हैं इस central idea की इस पोएम के बारे में। इसमें कि डाइवर्जन है, जैसे कि दो, दो पाथ्स हैं, जैसे कि इसके नाम से पता चल रहा है, पता चल रहा है कि लिटरली जो, अ, इसका जो आइडिया है कि द, जो इस पोएम का जो लिटरल मीनिंग है वो है कि road not taken, कि ऐसा रास्ता जिस पर जिसको कि हम चुन ना सके। और फिगरेटिवली भी इसका अलग से बहुत मीनिंग है। मीन्स कि एक तो वो बात हो गई जो कि सामने बिल्कुल क्लियर दिखाई गई है, और एक साइकोलॉजिकल इसका क्या मीनिंग है इसके बारे में सारा लिखा है। It's narrative points first in the collection mountain in trouble, उनकी जो कलेक्शन ऑफ पोएम थी उसमें ये फर्स्ट, अ, जो पोएम थी। अब, अ, two road diverge in a yellow wood and sorry I couldn't travel both and be one traveller long I stood and as I look down one as far as I could to, to where it bent in the undergrowth. वो कह रहे कि मैं रास्ते में चल रहा था और कि दो रोड, दो और जो रास्ता है दो जगह पर डाइवर्ज हो रहा था, दो रास्ते उसमें से निकल रहे थे, मेरे को समझ नहीं आ रहा था। एक तो ऐसा रास्ता था जो कि बहुत ही ईजी था जिस पर कि सभी चल रहे थे, और एक ऐसा रास्ता था जिस पर कि बहुत बुशेस थे, जिस पर कि बहुत घा-, घास उगी हुई थी, जो कि बहुत मुश्किल, जिस पर पत्थर भी पड़े हुए थे, घास भी वही थी, सारा मतलब कीड़े मकोड़े भी वही थे, सब मतलब बहुत ही प्रॉब्लम उस रास्ते पर चलने वा-, आने वाली थी। उस रास्ते पर वो इतना ज़्यादा, आ, वो, आ, अच्छे, अच्छे से बना भी नहीं हुआ था रास्ता, कच्चा रास्ता था, तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं कौन सा रास्ता चूज़ करूँ। Then took the other as just as fair and having perhaps a better claim because it was grassy and wanted wear, though as for that the passing there had worn them really about the same. अब वो सोचते हैं कि मैं कौन सा रास्ता चुनूं, वो वाला जिस पर कि सभी चलते हैं, जिस पर कि कोई मुश्किलें नहीं है, या फिर वो वाला जिस जो कि प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम से भरा हुआ था। तो वो सोचते हैं कि मैं अब दूसरा रास्ता चूज़ करूँगा क्योंकि उसके लिए मैं फुली प्रिपेयर्ड हूँ, मेरे, मेरे में मेंटली साइकोलॉजिकली हर तरह का स्ट्रेंथ है कि मैं इस तरह के रास्ते पर चल कर कुछ, अ, अचीव कर सकूँ, इस तरह के रास्ते को पार कर सकूँ और लाइफ में कुछ अच्छा कर सकूँ। तो इसलिए मैं वो रास्ता चूज़ करूँगा जिस पर कि बहुत लोग नहीं चलते हैं। And both that morning equally lays in leaves, no step had trodden broke. Oh, I kept the first for another day, yet knowing how way leads on to way, I doubted if I should ever come back.
अब जब मैं रास्ते पर चल तो निकला, लेकिन ऐसा तो नहीं था कि सब कुछ ही आसान होने वाला था। वहाँ पर बहुत प्रॉब्लम्स आने लगी, जैसे जैसे मैं चलता गया वैसे वैसे प्रॉब्लम्स बढ़ती गई। तो मैं सोच रहा था कि मैंने सही तो किया, डाउट्स जैसे आ जाते हैं, सेल्फ डाउट आना भी चाहिए, ये नेचुरल है, इसमें कोई वो दो राय नहीं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये तो आता ही है। तो वो सोच रहा था कि अब मैं क्या करूँ, मुझे आगे चलना चाहिए या मुझे वापस से पीछे चले जाना चाहिए। I shall be telling this with a sigh somewhere ages and ages hence. Two roads diverged in a wood, and I took the one less traveled by, and that has made all the difference. अब वो क्या एक साई, एक साई ऑफ रिलीफ लेता है कि जैसे हमारा जो एक गहरी सांस लेना, एक बार जब हम किसी रास्ते किसी जगह पर चलते चलते थक गए हैं तो उसके लिए हम हमें समझ में नहीं आ रहा क्या करना चाहिए क्या नहीं, तो उसके लिए बेस्ट जो ऑप्शन है कि एक बार रुक जाओ, रुक कर देखो, गहरी सांस लो और फिर सोच समझ के अपने प्लान बनाओ। ये सबसे बेस्ट, ये सबसे अच्छा आइडिया है किसी भी रास्ते पर चलने के लिए, किसी भी नया अपना जो काम है वो करने के लिए। तो वो सोचता है कि मैं पहले थोड़ी देर के लिए रुक जाता हूँ, सोचता हूँ, देखता हूँ कि मैं सही कर भी रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ। तो उसने एक साई ऑफ रिलीफ लिया, एक उसे आ, आ, गहरी ठंडी सांस ली, फिर वो आगे देखता है कि आ, मुझे क्या करना है। फिर आ, वो आगे सोचता है कि चलो जैसे भी करके मैंने वो ऐसा रास्ता चुन तो लिया कि जिस पर कि बहुत लोग नहीं चल रहे हैं, लेकिन फाइनली मैंने वो चीज़ अचीव कर ली जिसके लिए मैंने ये रास्ता चुना था। अब मेरे को स्टार्टिंग में बहुत प्रॉब्लम्स हुई, लोगों की क्रिटिसिज्म भी सुननी पड़ी, लोगों की बातें भी सुननी पड़ी, लेकिन फाइनली मुझे वो सब कुछ मिल गया जो कि मुझे चाहिए था। सो, यहीं पर ये पोएम जो है वो ख़त्म हो जाती है। सो थैंक यू फ्रेंड्स। अगर आपको और भी वीडियोस चाहिए हो तो मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर सकते हो। मैं हमेशा सिलेबस के रिगार्डिंग वीडियोस लेकर आती हूँ। अगर आपको सिलेबस के रिगार्डिंग कोई भी वीडियोस चाहिए हो, अभी एग्जाम्स भी स्टार्ट होने वाले हैं, तो आपको कोई भी वीडियो चाहिए हो, किसी भी तरह की हेल्प चाहिए हो, तो आप कॉमेंट बॉक्स में जाकर कॉमेंट करके मुझे बता सकते हैं। और प्लीज़ मेरे चैनल EnglishProwess को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर कीजिए। हमेशा मैं आपके हर एक लाइक से, हमेशा आपके हर एक कमेंट से मोटिवेट होती हूँ और आगे और चलने के लिए और ज़्यादा अच्छा करने के लिए इंस्पायर होती हूँ। सो, अगर आप आगे भी मेरा साथ देंगे तो मैं और अच्छे से आपके साथ कोऑपरेट कर सकती हूँ। Thank you so much.